Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो Video लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं Growth Stocks की। अब आप कहोगे यार Growth Stocks से क्या मतलब है? देखिए Growth Stocks और स्मार्ट मनी की नजर हमेशा इन स्टॉक्स के ऊपर रहती है। बस इंतजार किसी चीज का होता है तो वो होता है मोमेंटम का। जब मोमेंटम आता है तो ये Growth Stocks ऐसे भागते हैं कि आप यकीन नहीं मानोगे, इतनी जबरदस्त रैलीज ये देते हैं। बस वो मोमेंटम को अंडरस्टैंड करना, वो स्मार्ट मनी का एडिशनल पुश को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए ऐसे ही Growth Stock के ऊपर बात करते हैं आज की डेट में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। अब Growth Stock से सीधे-सीधे मतलब होता है कि कंपनी ग्रो कर रही है तो उसका रेवेन्यू आपको ग्रो करता हुआ दिखेगा। आप देख रहे हो ना यहाँ पे 2013-14 में देखिए, बाद उसके बाद देखिए लगातार रेवेन्यू आपको ग्रोथ कर दिखेगी। ये नंबर्स आपको अच्छे दिखेंगे, ये ग्रोथ दिखेगी तो इसका मतलब कंपनी ग्रोइंग है, कंपनी ग्रो कर रही है। एक साल दो साल नहीं बल्कि आप पिछले 4-5 साल के डेटा को देख के समझ जाओगे कि हाँ कंपनी ग्रो कर रही है। इसके साथ साथ देखिए कई बार क्या होता है, रेवेन्यू में ग्रोथ दिखता है लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ नहीं दिखता है। प्रॉफिटेबिलिटी या तो लॉस आपको दिख रहा होगा या फिर आपको वहां पे कंसिस्टेंसी दिखेगी। तो दो चीजें हैं, या तो अगर कंपनी लॉस कर रही है तो बहुत सारे लोग सोचते हैं कि हाँ ये अभी कई बार क्या होता है वहां पे फंडिंग आई रहती है, उस फंडिंग की वजह से रेवेन्यू तो ग्रोथ होता है और आने वाले टाइम पे क्या वो प्रॉफिटेबिलिटी दिखेगी या नहीं दिखेगी उसके ऊपर डाउट होता है। जैसे कि आपने रिसेंटली देखा PayTM का, जोमेटो का वो केस आपने देखा, और PayTM देखिए कहाँ कहाँ 2000 के लेवल पे आईपीओ आया था और कहाँ मार्केट ने उसको 500 की लिमिट दे दी। देख रहे हो इस पार्ट को। तो यही अब आप इसी स्टॉक को देख लीजिए, इसकी प्रॉफिटेबिलिटी को देखिए। अब आप, आप कहोगे यार ये प्राइस ही यहाँ पे ये रेवेन्यू ग्रोथ नहीं कर रहा, देखिए प्रॉफिटेबिलिटी स्टार्टिंग में लॉस था और उसके बाद देखिए 5 से 10, 10 से 15, 15 से 40 से 60, ये देखिए आज 245 करोड़ का ये प्रॉफिटेबिलिटी। नंबर्स आपको अच्छे जरूर लग रहे होंगे, लेकिन ये ग्रोथ की टर्म्स में जब बात हो रही है तो जरा देखिए कंपनी कौन सी है। हम बात कर रहे हैं Home First Finance company India. Growing stock आपको दिख गया होम फर्स्ट फाइनेंस का, लेकिन अब इसको कैसे समझा जाए? देखिए 8000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन कैसे समझा जाए कि इस कंपनी में खरीदारी का मौका देखने को मिल रहा है। देखिए मैं आपको ज्यादा दूर नहीं मंथली चार्ट के ऊपर लेके जाऊंगा। 2021 फरवरी में जब ये मार्केट में आया था, ये आईपीओ आप देख सकते हो, उसके बाद इसने एक बहुत बेहतरीन रैली दी।
जब इसने एक बहुत बेहतरीन रैली आपको दी तो उसके बाद आप इसको देख सकते हो, इसका डिमांड जोन देख सकते हो, इसका डिमांड जोन जैसे ही इस प्राइस लेवल पे ये आया, ये आप मार्च का महीना, फिर एक अप्रैल के मंथ में करेक्शन देखने को मिली और मई मंथ में जब हमें वापसी इसमें देखने को मिली तो हमें यहाँ पे लगा था भाई डिमांड जो है जनरेट होती हुई दिख रही है। तो ये मई मंथ की कैंडल है, फिर आप जून की देख सकते हो और जुलाई अगस्त की कैंडल को देख सकते हो। अब आपको क्या वाह ये तो कितना बढ़िया है, क्योंकि ये जो इम्पल्स को हम समझ रहे थे, उसकी ये करेक्शन को हम समझ रहे थे, उसके बाद इस रैली की उम्मीद लगा रहे थे, क्योंकि मंथली टाइम फ्रेम देखिए स्मार्ट मनी व्यू पॉइंट की हम बात करते हैं, अगर कोई किसी भी स्टॉक को एक्युमुलेट करती है ना स्मार्ट मनी, तो इतनी जल्दी नहीं। आप अब आप वीकली चार्ट्स को देख लीजिए, आप वीकली चार्ट्स को देखिए और हमेशा ध्यान रखना, कभी भी हो इनिशियल स्टेजेस पे जब कोई करेक्शन रिजॉल्व हो रही है तो उसमें बड़ी बड़ी करेक्शंस देखने को मिलती है। देखिए मान लो ये वीकली करेक्शन है, यहां से आपका रैली आपको देखने को मिला, ठीक है। अब इस करेक्शन को देखिए, ये 78% 80% तक भी डीप जा सकती है। देखिए फिर से, और फिर इस करेक्शन को देखिए, और फिर आई देखिए फाइनली इस कंसोलिडेशन को देखिए, फिर ये आपको रैली देखने को मिल रही है, रैली स्टार्ट हो चुकी है, अमेजिंग। ये देखिए पहले ये पॉइंट जो इनिशियल लेवल पे ध्यान देना, ये डीप डीप करेक्शन आपको देखने को मिल रहा है, इसका मतलब, मतलब जो कंट्रोल कर रहा है प्राइस को, जो स्मार्ट मनी इसमें एक्युमुलेट कर रही है, वो इसको बिना ज्यादा वॉल्यूम के साथ प्राइस को डीप ले जाने के लिए ले जा पा रही है और वहां पे खरीदारी कर रही है। पहले इस लेवल पे, फिर इस लेवल पे, फिर इस लेवल पे बाइंग, मतलब इसको अपने जो प्राइस जो बाइंग रेंज इसने मान लो अगर ये साढ़े सात सौ से लेके मैं कहूँगा सात सौ छः सौ अस्सी के रेंज में बाइंग का इसने जोन बनाया, तो बार बार देखिए एक बार, दो बार, तीन बार इसने इस जोन में एक्युमुलेट किया और चौथी बार जब इसे दिखा कि नहीं भैया अब ज़्यादा नीचे हम प्राइस को नहीं ले जा सकते क्योंकि मार्केट काफ़ी अच्छी हो चुकी है और लोग समझ गए हैं इसमें कोई खरीदारी करता है, तो इसको क्या कहते हैं, साइन ऑफ स्ट्रेंथ। जब वाइकॉफ की टर्मिनोलॉजी में बात करते हैं तो साइन ऑफ स्ट्रेंथ वाला फॉर्मेशन, और फिर आपको देखनी पड़ती है बड़ी रैली। तो ये Home First Finance. अब आप सोचोगे यार जब मंथली की आप बात कर रहे हो तो मंथली के टाइम पे कि हमारे लिए मई में ही Video आ जाता तो बहुत ही बढ़िया था, तो आपके लिए एक नहीं बल्कि दो दो वीडियोस हम मई सीरीज में लेके आए थे जब हमने इसका डिमांड जोन को समझा था। ये देख रहे हो क्लियरली, ये मई ट्वेंटियथ का Video आपके सामने है। फिर एक Video मई सिक्स्थ को और आपके सामने क्रिएट किया गया था, मई सिक्स्थ को, ये देखिए मई सिक्स मई ट्वेंटियथ को। और इसका रीजन मेनली क्या था, मई सिक्स को ये वीकली की जो करेक्शन रिजॉल्व हो रही थी वो रीजन था, और फिर मई ट्वेंटियथ को फिर से आपके सामने Video आया। आपको क्या ये तो बहुत ही अच्छी बात है। तो हमेशा देखिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, और प्राइस एक्शन की वीडियोज हमने आपके लिए तैयार करके रखी हुई है। कभी भी हो मैं आपको यही कहूंगा, लर्निंग को प्रायोरिटी पे रखोगे तो वो Long Term Investment है। अगर आप टिप्स या रिकमेंडेशन के ऊपर जाते हो तो वो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट है। आप लर्निंग के ऊपर जाते हो तो जरा देखिए यहाँ पे एक एक सीरीज बिल्कुल बहुत ही बेसिक लेवल से आपके लिए तैयार की गई है, बहुत इंपॉर्टेंट।
और यहाँ पे बहुत अच्छे से चीज़ें आपको बताई गई हैं छोटे-छोटे वीडियोस के माध्यम से, ताकि आप देख पाओ, उनको प्रैक्टिस कर पाओ। और मैं आपको यही कहूँगा, आपका चाहे इंट्राडे हो या आपका लॉन्ग टर्म, बस आपके टाइम फ्रेम बदलते हैं। टाइम फ्रेम बदलने से मेरा मतलब है यहाँ पे कि आपका जो गोल है, छोटे टाइम फ्रेम इंट्राडे की बात आती है तो वहां पे अलग कॉम्बिनेशन हो जाता है, आवरली 15 मिनट 5 मिनट। और जब बड़े टाइम फ्रेम आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से सोचते हो तो आप किन चीजों को प्ले करते हो, आप बड़े टाइम फ्रेम की करेक्शंस को प्ले करते हो। जैसे कि ये यहाँ पे आपके स्टॉप लॉसेस डीप होते हैं, आपके स्टॉप लॉसेस डीप होते हैं तो पोजीशन का साइज कम हो जाता है टू मैनेज द रिस्क. और रिस्क मैनेजमेंट एज यूजुअल हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी अगर आप रिसेंट वीडियोस देखोगे, जैसे पेपर स्टॉक्स के ऊपर क्या रैली आपको देखने को मिली, उसके अलावा देखोगे ऑटो स्टॉक्स को देखोगे क्या इंपॉर्टेंट रैली देखने को मिली, आपको गया ये तो बहुत ही बढ़िया। लेकिन एक नहीं बल्कि अनेक स्टॉक, चाहे बैंकिंग में फेडरल बैंक को देखो, रिसेंट Video आपके सामने आया, बहुत सारे स्टॉक। लेकिन एज यूजुअल मैं आपको यही कहूंगा 200% भी अगर श्योर क्यों ना हो, मान लो मैं यहाँ पे श्योर था भाई ये 780 का लेवल तोड़ते ही मैं इसको बाइंग करूंगा विद अ स्टॉप लॉस ऑफ 620 या 640, जो भी मेरा ऑप्टिमाइजेशन यहाँ पे होता है, डीप स्टॉप लॉस के साथ मैं यहाँ पे बाइंग कर रहा हूँ। तो लेकिन अगर चीजें फेल होती है तो मुझे निकलना है और मेरा मैक्स रिस्क ये है, और ज्यादा से ज्यादा मेरा जो लॉस होगा वो आपको मैक्स लॉस पहले ही पता होना चाहिए। इसी के हिसाब से आपका पोजीशन का साइज डिफाइन होना चाहिए। इस पॉइंट को लिख लीजिए, position size should always be as per your risk. मान लो मैं यहां पे बाइंग कर रहा हूं 860 पे, मेरा स्टॉप लॉस है ये 780, तो मेरा पोजीशन साइज उसी के हिसाब से 860 का मैं राउंड ऑफ करके फिगर लेता हूं और सा-, 760 का मेरा स्टॉप लॉस, यानी कि 100 पॉइंट का मेरा रिस्क है। और मैं टोटल रिस्क यहाँ पे इस स्टॉक में, इस पर्टिकुलर investment पे लगा सकता हूँ 5000। तो सोचिए मैं कितने शेयर खरीद पाऊंगा, मात्र और मात्र 50, 50 इंटू सौ, पांच हजार। तो ये समझना बहुत जरूरी है। अगर ये चीज क्लियर है, रिस्क मैनेजमेंट की चीजें क्लियर है, तो बड़े लॉस से आप हमेशा दूर रहोगे। क्यों? क्योंकि आप पहले ही समझ बूझ के ही यहाँ पे रिस्क को मैनेज करके चल रहे हो। वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे Video को और उम्मीद करता हूँ Video आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। रिस्क मैनेजमेंट के बारे में जरूर ध्यान से देखें और समझें। Thank you, thank you for watching the video.